बिस्मिल्य रख्मानी रहीं, आई डाल टींडे की सबजी बनाने लगे हैं, बहुत सिंपल सी चीज है, ये टींडे तक्रीबन डेड़ पौव के करीब, मैंने अदा किलो डेड़ पौव आप इतने कार ले, साफ करके रखें, दो तमाड़ा रारी मिर्चें, ये एक कब डाल, दर्मियाना इक प्यास, ब्रसन द्रख, और ये सूके मसाले, नमक मिर्च, और सूका दरिया एगे, तीस पौण और थोड़ी सी हल्दी, कुकिंग आइल मैंने गरंग करना रखें, ये मत्टी की हंड़िया में बहुत मज़े का पंत है, ये लेगी, लाइट ब्राउन मैंने क अच्छी तरह, जब गी छोड़ेगा फिर आपको दुखाऊंगी तीन्डे डालते बाद, ये देखें, मसाले ने गी छोड़ दिया, आप तीन्डे डाल के उनकी में पहले भुनाई करनेंगे, ये, साथ ही तमाठर भी डाल देती हूँ, और ये दो हरी मिर्चे मैंने काती ह इसको अच्छी तरह इसकी भुनाई करनेंगे, ये लेंजी माइशला बड़ी अच्छी बुनाई होगी है, और खुश्बू, मती की, हंडी की और मसाले की बहुत अच्छी आ रही है, अब ये डाल, बिसमिल्ला रस्माने रहीं, और एक ग्लास साथ ही मैं ये बास नीचे उ अब इसकी बुनाई उग्यारा नहीं करनेंगे, जब जोश है तो आपने मीडियम फ्लेम करते हैं, मैंने जोश आने के बाद लो फ्लेम कर गी थी, डाल अभी गली नहीं है, मैंने एक ग्लास पानी का आपके सामने डाला है, ये मैंने 10 मिंट पहले इसमें आदा कप पानी का और डाल दिया है, डखने में, ताकि गरम हो जे, ये अब इसमें डाल दिया, ताकि डाल अच्छी तरह गल जे, गल जेगी खिराओं को दखाँ में, ये लें जी, अब हंडिया तकरीबन त्यार है, ये डाल मैंने चेक कर लिए, ये देखें, गल रही है, ये जो मठी की हंड अब पांच मिंट बाद में आपको ये दिखाऊंगे, ये लें जी, पांच मिंट बाद भी अभी आप देख सकते हैं, कि इसमें जोश आ रहे है, अब डन है, उमीर है, आपको ये रैस्पी पसंदा ही होगी, इस तरह आप टींडे और दाल जरूर बनाएंगे, बहुत सब्सक्राइब करें, लाइक और शेर करें, अब आपको अपने नेकी रादों में कामियाब करें